क्यों मनाई जाती है मकर संक्रांति? जानिए इससे जुड़ी पौराणिक कथाएं और राशि अनुसार दान। इस दिन गंगा स्नान, पूजा, जप तप और दान करने का विधान है। शास्त्रों में निहित है कि मकर संक्रांति तिथि पर सूर्य देव उत्तरायण होते हैं। ये समय देवताओं के लिए दिन का होता है। इस दौरान प्रकाश में वृद्धि होती है। धार्मिक मत है कि मकर संक्रांति तिथि पर स्नान ध्यान कर पूजा पाठ करने से अमोघ फल की प्राप्ति होती है। मकर संक्रांति पर दान का समय। मकर संक्रांति के दिन स्नान के उपरांत सूर्य सहित नवग्रहों की पूजा और भगवान विष्णु की पूजा के बाद दान आरंभ करना चाहिए। आपकी जो भी श्रद्धा हो उसके अनुसार आप वस्त्र, अन्न और धन का दान कर सकते हैं। मकर संक्रांति के दिन तिल और खिचड़ी का दान बहुत ही शुभ माना गया है। दान का समय सुबह सात बजे से सूर्यास्त पूर्व तक रहेगा। ये मुहूर्त दान आदि करने के लिए बेहद शुभ है। इसमें आप ब्राह्मणों और ज़रूरतमंदों को खिचड़ी, गुड़, काले तिल, ऊनी कपड़े आदि दान करें। सूर्य भगवान का आशीर्वाद आपके साथ रहेगा। मान्यता है कि मकर संक्रांति से सूर्य के उत्तरायण होने पर देवताओं का सूर्योदय होता है और दैत्यों का सूर्यास्त होने पर उनकी रात्रि प्रारंभ हो जाती है। उत्तरायण में दिन बड़े और रातें छोटी होती हैं। दरअसल सूर्य नारायण बारह राशियों में एक एक माह विराजते हैं। जब भास्कर देव कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक और धनु राशि में रहते हैं तो इस काल को दक्षिणायन कहते हैं। इसके बाद सूर्य नारायण मकर, कुंभ, मीन, मेष, वृष और मिथुन राशि में क्रमशः एक एक माह रहते हैं। इसे ही उत्तरायण कहते हैं और जिस दिन भगवान सूर्य उत्तरायण होते हैं तो उस तिथि को मकर संक्रांति का पर्व मनाया जाता है। इस दिन सूर्य नारायण makar rashi में प्रवेश करते हैं। मकर संक्रांति की कथा ऐसी मानी जाती है। मकर संक्रांति पर भगवान सूर्य अपने पुत्र शनि से मिलने स्वयं उसके घर जाया करते हैं। शनिदेव चूंकि makar rashi के स्वामी हैं, अतः इस दिन को मकर संक्रांति के नाम से जाना जाता है। मकर संक्रांति के दिन ही गंगाजी भागीरथ के पीछे पीछे चलकर कपिल मुनि के आश्रम से होकर सागर में जा उनसे मिली थीं। ये भी कहा जाता है कि गंगा को धरती पर लाने वाले महाराज भागीरथ ने अपने पूर्वजों के लिए इस दिन तर्पण किया था। उनका तर्पण स्वीकार करने के बाद इस दिन गंगा समुद्र में जाकर मिल गई थी। इसलिए मकर संक्रांति पर गंगा सागर में मेला लगता है। महाभारत काल के महान योद्धा भीष्म पितामह ने भी अपनी देह त्यागने के लिए मकर संक्रांति का ही चयन किया था। उत्तर भारत में इसे खिचड़ी आदि खाकर मनाया जाता है, जबकि गुजरात में ये पर्व पतंगोत्सव के रूप में मनाया जाता है। अलग अलग मान्यताओं के अनुसार इस पर्व के पकवान भी अलग अलग होते हैं, लेकिन दाल और चावल की खिचड़ी इस पर्व की प्रमुख पहचान बन चुकी है। विशेष रूप से गुड़ और घी के साथ खिचड़ी खाने का महत्व है, इसलिए उत्तर भारत में इस पर्व को खिचड़ी के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा तिल और गुड़ का भी मकर संक्रांति पर बेहद महत्व है।
मकर संक्रांति पर दान का बहुत महत्व है। विशेषकर इस दिन तिल, खिचड़ी, गुड़ एवं कंबल दान करने का महत्व है। राशि के अनुसार दान। मेष, जल में पीले पुष्प, हल्दी, तिल मिलाकर अर्घ्य दे, तिल गुड़ का दान करें। वृष, जल में सफेद चंदन, दूध, श्वेत पुष्प, तिल डालकर सूर्य को अर्घ्य दे, खिचड़ी का दान करें। मिथुन, जल में तिल डालकर सूर्य को अर्घ्य दे, मूंग की दाल की खिचड़ी दान करें। कर्क, जल में दूध, चावल, तिल मिलाकर सूर्य को अर्घ्य दे, संकटों से मुक्ति मिलेगी। गुड़, तिल दान करें। सिंह, जल में कुमकुम तथा रक्त पुष्प, तिल डालकर सूर्य को अर्घ्य दे, गुड़, तिल दान करें। कन्या, जल में तिल, दूर्वा, पुष्प डालकर सूर्य को अर्घ्य दें। मूंग की दाल की खिचड़ी बनाकर दान करें, गाय को चारा दें। तुला, सफेद चंदन, दूध, चावल का दान दें, सफेद चंदन मिलाकर सूर्य को अर्घ्य दें। वृश्चिक, जल में कुमकुम, रक्तपुष्प तथा तिल मिलाकर सूर्य को अर्घ्य दें, गुड़ का दान दें। धनु, जल में हल्दी, केसर, पीले पुष्प मिलाकर सूर्य को अर्घ्य दे, गुड़ दान करें। मकर, जल में नीले पुष्प, तिल मिलाकर सूर्य को अर्घ्य दे, काले तिल, उड़द की दाल की खिचड़ी दान करें। कुंभ, जल में नीले पुष्प, तिल मिलाकर सूर्य को अर्घ्य दे, उड़द, तिल का दान करें। मीन, हल्दी, केसर, पीले फूल के साथ तिल मिलाकर सूर्य को अर्घ्य दे, तिल, गुड़ का दान करें।